Hey guys welcome back to my channel BeautyDOLL. मैं हूं डॉली। तो गाइस कैसे हैं आप सब? आई होप सो कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे गाइस। तो गाइस अभी मुझे जाना है कहीं बाहर और यहाँ पर सबसे पहले अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करते हुए मैंने अपने छोटे वाले बेटे को सुला दिया है, क्योंकि वो दोपहर में सो जाता है। अभी दोपहर का समय है तो मैंने सोचा कि चलो घंटे दो घंटे वो सो लेगा जब तक मैं अपना काम निपटाए आऊँगी। और यहाँ पर मैं कहाँ जा रही हूँ वो तो अभी आपको पता चल ही जाएगा। तो यहाँ पर गाइस मैं रेडी हूँ और मेरे साथ जा रहा है मेरा बड़ा वाला बेटा। बहुत दिन से वो कहीं गया नहीं है बाहर, तो वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। और यहाँ पर मैं बिल्कुल ही रेडी हो चुकी हूँ और मैं वेट कर रही हूँ अपने भाई का। और मेरा बेटा भी वेट कर रहा था दरवाजे पे खड़े होकर। और यहाँ पर हमारे यहाँ ये रोड जब से बन रहा है ना तब से बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब है, कुछ ना कुछ होता ही रहता है। तो गाइज़ यहाँ पर मेरा भाई आ गया था मुझे लेने के लिए, ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ा मुझे। जैसे ही मैं रेडी हो गई थी तो मैंने इसको फ़ोन कर दिया था। और गाइज़ मैं जा रही थी यहाँ पास ही में अपनी मम्मी के घर पर। तो वैसे भी जब मुझे काम होता है या मेरी मम्मी को काम होता है तभी मेरा आना होता है। और आज भी मुझे काम था और अर्जेंट था, कई बार मेरी भाभी ने मुझे फ़ोन करके बुलाया तो इसलिए फिर मुझे आना ही पड़ा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो दादी हैं बिल्कुल घूम रही थी <laughs> इनको ज़्यादा किसी से मतलब नहीं है, अपने में ही मगन रहती है। और मैं दिखा देती हूँ कि हाँ ये है मेरी भाभी और इसको जाना था गाइस अपने मायके, तो ये बिल्कुल रेडी हो रही थी। और इसके जो भाई हैं मायके वाले वो इसको लेने के लिए आने वाले थे और घर से कौन आने वाला था ये अभी मुझे तो पता खैर था नहीं। और यहाँ पर ये छोटी वाली भी आ चुकी है अपने मायके से, अभी इसको दो तीन दिन ही हुए हैं। और ये बना रही थी चाय और यहाँ पर मेरी मम्मी जो है अपने रूम में कर रही थी आराम। तो अभी वो लोग आए नहीं थे तो फिर यहाँ पर मेरी मम्मी बड़ी फुर्सत से कर रही थी आराम। और वैसे भी अब थोड़ी सर्दी हो गई है कम, धूप बहुत ज़्यादा निकलने लग गई है, तो यहाँ पर थोड़ी तसल्ली टाइप की मिल गई है एक तौर से कि सर्दी थोड़ी कम हो गई है। लेकिन ये रहता है कि अगर धूप में बैठो तो गर्मी लगने लगती है और नीचे आ जाओ कमरे में तो सर्दी लगने लगती है। तो यहाँ पर मैं मम्मी से बातें करने लग गई थी, <laughs> थोड़ा सा मम्मी के पास बैठ गई थी। और वैसे भी जब किसी को आना होता है ना गाइस तो बहुत सारे काम मतलब रहते ही हैं, चाहे वो कोई भी हो, चाहे आ, मतलब बाहर से कोई आ रहा हो या फिर लोकल से कोई आ रहा हो, तो कोई भी गेस्ट अगर आता है ना घर में तो सबको बहुत सारे काम लगे लगे ही रहते हैं। तो यहाँ पर सारी तैयारी हो चुकी थी और जैसे ही वो लोग आए।
तो यहाँ पर नाश्ता वगैरह रेडी कर दिया था और यहाँ पर नाश्ते की प्लेटें आप देख सकते हैं, नमकीन बिस्किट जो भी है चलता है नाश्ते में नॉर्मल वो था और चाय वगैरह बना ही ली थी छोटी वाली ने तो उसी ने सबको फिर जाके नाश्ता वगैरह दे दिया था, लगा दिया था और भाभी के मायके से आए थे उनके दोनों भाई मतलब एक उनका रियल भाई है जो स्वेटर पहने हैं और जो जैकेट पहने हैं वो उनके मामा के लड़के हैं। तो ये दोनों भाई उनको लेने के लिए आ गए थे और सबसे पहले चाय नाश्ता लगाया और जब तक इन लोगों ने चाय नाश्ता किया तब तक भाभी रेडी हो ही रही थी। और वैसे भी इन लोगों को मतलब आपने पहले भी ब्लॉग में देखा होगा मेरे। फिर गाइस उसके बाद मेरे लिए और मम्मी के लिए रूम में ही आ गई थी चाय। तो हम लोगों ने यहीं पर बैठ के बढ़िया गर्मा गर्म चाय पी और बढ़िया चाय बनी थी। वैसे भी मुझे तो चाय रियल में बहुत ज़्यादा <laughs> पसंद है। तो यहाँ पर ये मेरा भाई है गाइस, ये मेरे से छोटा है और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि मेरे से दो भाई छोटे हैं और एक भैया बड़े हैं और जो बड़े भैया हैं वो बाहर रहते हैं, तो इसलिए उनसे ज़्यादा मुलाकात आप लोगों की मैं कभी मतलब करवा नहीं पाती हूँ। और मुझे भी इंतज़ार है कि वो किस दिन मेरे ब्लॉग में आएँगे। <laughs> मैं हमेशा ही बोलती हूँ। और जब भी अगर मैं वहाँ गई या फिर भैया कभी आएँगे तो मैं आप लोगों से ज़रूर मिला दूँगी। और दो लोगों से तो मैंने आपको मिलवाई ही होगा। और एक ये मेरा भाई है मुझसे छोटा और एक और छोटा है, वो बाहर रहता है लेकिन वो ब्लॉग में आ जाता है, आप लोगों ने देखा होगा। वो कुछ दिन पहले ही गया है, अभी छुट्टी पे आया था, वो कुछ दिन पहले ही गया है। तो मेरे तीनों भाई हैं पुलिस में और ये यूपी पुलिस में है गाइस। तो ये इसको जाना था ड्यूटी और इसी की वाइफ को जाना था मायके। <laughs> तो ये अपनी ड्यूटी के लिए रेडी हो रहा था और इसकी जो वाइफ है वो मायके के लिए रेडी हो रही थी। और मायके में जाना उसको ज़रूरी था क्योंकि अभी है संक्रांत और संक्रांत में ज़्यादातर सभी जो लड़कियाँ होती हैं वो मतलब शादीशुदा लेडीज़ें संक्रांत में अपने मायके जाती हैं। तो यहाँ पर अराबी अपना मेकअप कर रही थी और इनकी मम्मी अलग तैयार हो रही थी और अराबी खुद तैयार हो रही थी। तो बढ़िया माँ बेटी दोनों ही जाने के लिए बढ़िया अच्छे से मेकअप कर रही थी। आप देख सकते हैं बिल्कुल उंगली से लगा लगा के आई शेडो लग रहा था। <laughs> और भाई लड़कियाँ तो इतनी ज़्यादा चुलबुली और समझदार होती हैं, उन्हें कुछ सिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये तो सही बात है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये आधी अधूरी तैयार हुई थी और बहुत ज़्यादा रो रही थी, तो मैं इसको लेके थोड़ा सा बाहर आ गई थी। और इसको बस बाहर घूमने की पड़ती है, इतनी घूमने की बाहर पड़ती है कि मैं बता नहीं सकती हूँ। इसको बाहर मतलब टहलना, रोड पे खेलना बड़ा अच्छा लगता है इसको। तो ये अंदर बहुत रो रही थी जाने के लिए, तो इसलिए मैं बाहर ले आई। आप देख सकते हैं <laughs> कितना रो रही और ये अच्छे से तैयार नहीं हुई थी।
पर इसको बाहर जाना था अपने डैडी के साथ घूमने के लिए और उसे जाना था ड्यूटी तो उसी के पीछे पीछे लगी हुई थी। <laughs> तो वो जैसे तैसे थोड़ा सा उसने आ, सोचा कि चलो ये रो रही है तो इसको थोड़ा सा मैं गाड़ी पे घुमा लाता हूँ और कुछ खाने के लिए चीज़ वगैरह दिला लाता हूँ। क्योंकि आजकल तो भाई ऐसा ही हो गया है कि बच्चों के पापा ड्यूटी बाद में जाएँगे और उनको पहले घुमा के कुछ खाने के लिए दिला के ले आएँगे, तब वो ड्यूटी जा पाते हैं। ऐसे ही मेरा बेटा करता है, हमेशा जब भी मेरे हस्बैंड ड्यूटी जाते हैं तो उसको घूमना भी रहता है और चीज़ भी खानी होती है और ऐसे ही अराबी करती है सेम टू सेम। जब तक वो उसको थोड़ा सा घुमा नहीं देगा तब तक <laughs> शांत नहीं होगी और बढ़िया घूम रही थी और फिर आ गई थी अंदर, मैं उसको ज़बरदस्ती फिर ले आई थी। फिर गाइस यहाँ पर होने लग गई थी खाने पीने की तैयारी क्योंकि समय होता जा रहा था और वो लोग वैसे भी दोपहर में आए थे और जाना तो थोड़ा दूर तो था ही, उन्हें एक दो घंटे लगने वाले थे। और यहाँ पर छोटी वाली ही बना रही थी खाना पीना। तो फिर यहाँ पर खाना लग गया था दोनों भाइयों को और यहाँ पर मेरे वेट भी हो रहा था मेरे हस्बैंड का क्योंकि उन्हें भी ड्यूटी से आना था। तो सब लोगों ने सोचा कि चलो उन्हीं के साथ खा लेंगे, लेकिन उनको थोड़ा सा लेट हो गया था। इस चक्कर में फिर हम लोगों ने इनको खाना लगा दिया था कि जब तक दोनों भैया लोग खाना खाएँगे तब तक मेरे हस्बैंड आ ही जाएँगे। तो यहाँ पर इन लोगों को लगा दिया था खाना पीना और सब लोगों ने पहले खाया खाना पीना। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा यश भी जो है भाई उसको तो पनीर की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पसंद आ रही थी। तो यहाँ पर गर्मा गर्म फिर मैंने उसको भी दे दिया था, उसको भी भूख लगाई थी देख के। और यहाँ पर पूड़ियाँ थी ज़्यादा गर्म तो बेचारा पकड़ नहीं पा रहा था, तो मैंने बोला कि थोड़ी ठंडी हो जाने दो उसके बाद खा लेना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैसे वो फूक रहा था <laughs> पूड़ियों को, क्योंकि तसल्ली नहीं हो रही थी उसको उसको तो तुरंत ही खाना था। और यहाँ पर फिर जैसे तैसे रोते राते आप देख सकते हैं कि ज़बरदस्ती इसको तैयार किया उसकी मम्मी ने और उसकी मम्मी भी रेडी हो गई थी। मतलब ये है मेरी भाभी सेकंड नंबर की, तो ये भी रेडी हो गई थी। तो ये रो ही रही थी तो फिर मैंने इसको बाहर ले आई थी। और ये जो शूज़ थे इसके नए थे तो फ़र्स्ट टाइम इसमें चल रही थी, मतलब चलने की कोशिश कर रही थी तो चल नहीं पा रही थी। <laughs> इसको बहुत अजीब लग रहा था इन शूज़ में। तो मैं इसको बुला रही थी पर ये आ नहीं रही थी। फिर मैंने इसको थोड़ा सा ज़बरदस्ती चलवाया कि चलो, तब इसको थोड़ा सा एक्सपीरियंस हुआ चलने का। और बड़ी प्यारी लग रही थी, बिल्कुल एकदम डॉल जैसी लग रही थी और स्माइल भी उसी प्रकार से कर रही थी। <laughs> बस ये है कि ये रोती बहुत है, रोना शुरू कर देती है ना तो सब लोग एकदम भड़बड़ा जाते हैं। और यहाँ पर हम लोग यहाँ खड़े ही थे, इतने में मेरे हस्बैंड आ गए थे।
मेरे बेटे को लेके। आप देख सकते हैं कि ये दोनों की दोनों आ गए थे और ये सो के ही उठा था और जैसा सो सुलाया था इसको वैसे ही उठा के ले आए थे। <laughs> क्योंकि मेरा जो, मेरी मम्मी का जो घर है वो पास ही में है तो हम लोग इतना ज़्यादा सोचते नहीं हैं। और इसने अराबी को देखा तो इसको लगा कि अराबी कहीं जा रही है तो बड़ा खुश हो गया था, लेकिन अराबी तो अपने फूफा जी को देख के खुश हो गई थी। आप देख सकते हैं कि तुरंत की तुरंत उनके पास जाने के लिए करने लग गई थी। और ये तीनों बच्चों के लिए चॉकलेट लेके आए थे तो तीनों बच्चे चॉकलेट देख के बड़े खुश हो गए थे। और फिर यहाँ पर ये गाड़ी वगैरह चलने लग गई थी इनकी। बच्चे तो बस क्या है कि जहाँ जाते हैं इनको बस गाड़ी से ही मतलब है, वहीं खेलते हैं और वहीं बढ़िया अपना टाइम स्पेंड करते हैं। उसके बाद मेरे हस्बैंड ने नहीं खाया था खाना तो फिर उनको लगा दिया था गर्मा गर्म खाना और फिर उन्होंने खाया जब तक खाना, तब तक सब लोग बैठे रहे थे क्योंकि अब तो इन लोगों को निकलना ही था, टाइम ज़्यादा ही हो गया था। और आरा भी बड़ी अपना चॉकलेट खाने में व्यस्त थी और जैसे ही खाना पीना हुआ उसके बाद मैंने भी सोचा कि चलो मैं भी खा लेती हूँ लगे हाथों, क्योंकि मैं क्यों पीछे रह जाऊँ खाने में। <laughs> और वैसे भी गर्मा गर्म खाना अगर होता है ना तो खाना खाने का मन करने ही लगता है। वैसे मैं अपने घर से खाना खा के आई थी क्योंकि दोपहर का समय था तो ज़ाहिर सी बात थी कि उस समय तक हम लोग खाना पीना खा ही लेते हैं। तो यहाँ पर मुझे थोड़ी सी पैर में लग गई थी। तो मैं अपनी भाभियों से बात करती जा रही थी और उनको बता रही थी कि पैर में आज मुझे चोट लग गई है और वाकई में बहुत दर्द हो रहा था। और उसके बाद भाभी की पूरी तैयारी हो गई थी जाने की। बैग आप देख सकते हैं, ऐसा लग रहा था कि दो चार महीनों के लिए जा रही हैं, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं होता है क्योंकि जब भी कोई जाता है तो ज़्यादा रह नहीं पाता है। इसलिए मैं ऐसा बोल रही हूँ कि वाकई में <laughs> बैग चाहे जितना बड़ा ले जाओ, आना तो जल्दी ही होता है। तो यहाँ पर जैसे ये लोग निकल आए थे, इनका बढ़िया सामान वगैरह रख दिया था गाड़ी में। और मैं बता रही थी कि ये जा रही हैं संक्रांत पे अपने घर पे। और वैसे भी संक्रांत पे मतलब हमारे साइड ऐसा चलता है कि भाई हर लड़की अपने मायके जाती है। तो यहाँ पर मेरी मम्मी ने भी मुझे बुलाया है और रहने के पर्पज़ से। अब मैं देखती हूँ, मेरा मन करेगा तो मैं आऊँगी क्योंकि मुझे थोड़ा सा काम है अपने घर पे, इसलिए देखते हैं कि आना हो पाता है कि नहीं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं इसको विदाई दे रही थी तो बहुत रो रही थी <laughs> और बहुत ही ज़्यादा रो रही थी। तो मैंने इसका छोटू सा बैग लिए थी ये, तो मैंने इसके बैग में ही चॉकलेट और जो भी मुझे देना था पैसे वैसे मैंने सब इसी में रख दिए थे। पता नहीं इसको इतना पड़ा था जाने का, क्योंकि इसको ये लग रहा था कि कोई इसको छोड़ के ना चला जाए। तो भाभी ने सबसे मिल के, सबसे भाई आशीर्वाद लेके अपने जाने के लिए बिल्कुल रेडी हो गई थी। और यहाँ पर छोटी वाली भी सबसे मिलने लग गई थी, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है ये देवरानी जेठानी है तो भाई ये तो चलता ही है। उसके बाद यहाँ पर मैंने भी थोड़ा सा मेल मिलाप कर लिया था, क्योंकि वैसे तो मैं जब भी अपने मायके आती हूँ ना तो दोनों मुझे मिल ही जाती हैं और तीसरी भाभी रहती हैं बाहर तो उनका बाई चांस ही रहता है मिलना। लेकिन ये दोनों तो मुझे अपने मायके में मिल ही जाती हैं। लेकिन फ़िलहाल में अभी इनका जाना है तो मुझे भी थोड़ा सा बेकार ही लग रहा था अच्छा नहीं लग रहा था। और उसके बाद यहाँ पर सब लोग खड़े हो गए बाहर इनको विदाई <laughs> करने के लिए। और वैसे ऐसे मोमेंट पे ना मेरा तो बहुत ही कम मतलब उनका जाना आना होता रहता है। मेरा बहुत ही कम आना होता है कि वो जा रही हैं तो मैं आ जाऊँ। लेकिन आज उन्होंने पहले से बता दिया था कि दीदी मेरा ज, मुझे आज जाना है तो इसलिए फिर मतलब कल ही मुझे फ़ोन कर दिया था, फिर सुबह भी फ़ोन करके बताया तो फिर मैंने कहा कि चलो जाते जाते मैं मिल के आती हूँ। अब एक आध हफ़्ते में या फिर जब भी उनका मन करेगा तो वो आ जाएँगी। और यहाँ पर फिर सब लोग एक दूसरे से मिलते हुए और <laughs> अरावी अपने फूफा जी की गोदी में चढ़ी हुई थी और जैसे ही उसने देखा कि मम्मी बैठ गई हैं गाड़ी में, वैसे ही इतना रोने लग गई थी। भगवान, इसके रोने से तो हम लोगों को वाकई में बहुत ज़्यादा डर लगता है क्योंकि इसका रोना जब शुरू होता है ना तो फिर भाई ख़त्म ही नहीं होता है। और यहाँ पर यश भी बहुत ज़्यादा खुश थे। बहुत दिन बाद नानी के यहाँ आए थे और बहुत ज़िद कर रहा था नानी के यहाँ आने की। कई दिनों से बोल रहा था, मम्मा, नानी के यहाँ जाना है। तो जैसे मैं लेके आई तो बड़ा खुश हो रहा था। उसके बाद ये लोग चले गए अपने घर के लिए। और यहाँ पर मेरा एक बेटा तो खुश था, दूसरा बड़ा उदास था क्योंकि <laughs> अराबी जा रही थी और वो देखो कैसे बता रहा था कि वो जा रही है। और बाय उसकी हो गई थी। फिर उसके बाद गाइस मुझे भी अपने घर जाना था क्योंकि कुछ मैं रुकने के पर्पज़ से तो आई नहीं हूँ, वैसे भी मम्मी ने बुलाया है संक्रांत पे, अब मेरा मन होगा तो आऊँगी अदरवाइज़ और कुछ कह नहीं सकती हूँ, वो तो आपको आगे ब्लॉग में देखने को मिल ही जाएगा। और यहाँ पर फिर हम लोग चल दिए अपने घर के लिए। तो गाइस मैं ब्लॉग का यहीं पर एंड करूँगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye, love you all guys.